ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, Bawaal पिछले हफ्ते 21 जुलाई को अमेज़न प्राइम वीडियो पर रिलीज हुई थी। मैं थोड़ा सा बिजी था, इस कारण से परसों मैंने दो दिन पहले ही इसे देखा और आज 27 जुलाई गुरुवार को मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। Bawaal के डायरेक्टर है Nitesh Tiwari, आ, उनकी पत्नी अश्विनी अय्यर तिवारी ने इसकी कहानी लिखी है और साथ में ही वे साजिद नडियादवाला के साथ में इसकी को प्रोड्यूसर भी है। Varun Dhawan और Janhvi Kapoor इसमें मुख्य भूमिका में है और फिल्म कुल मिलाकर सवा दो घंटे की है। देखिए, इस फिल्म को देखने से पहले मैं ऐसा कुछ चिंतित नहीं था कि यार इसमें कुछ प्रोपेगेंडा होगा या कोई वोक एजेंडा होगा या कुछ प्रॉब्लमेटिक थीम होगी, ऐसा मेरे मन में नहीं था। क्यों? देखिए, इसका कारण मैं, मैंने इससे पहले बताया हुआ है कि Bollywood का ऐसा जो प्रॉब्लमेटिक कंटेंट होता है, प्रोपेगेंडा से भरा हुआ, वो Bollywood आउटसाइडर्स के लिए रिजर्व रखता है। बाकी जो Bollywood की मेन लॉबी के जो स्टार किड्स होते हैं वे ज़्यादातर प्रोपेगेंडा कंटेंट में काम नहीं करते हैं। उनकी फिल्मों की थीम आपको नॉर्मल ही लगेगी, जिस आम फिल्में जैसे कि होती है। हालांकि कुछ एक्सेप्शंस आपको इसमें मिल सकते हैं। आ, किसी Bollywood की मेन लॉबी की स्टार किड ने किसी ऐसे प्रॉब्लमेटिक थीम वाली फिल्म में काम किया, पर वो बिल्कुल एक्सेप्शन। ज़्यादातर आप यही देखेंगे कि स्टार किड्स को मेन स्ट्रीम फिल्मों में लिया जाता है जिनमें ज़्यादातर ऐसी कोई प्रॉब्लमेटिक थीम नहीं होती। इस कारण से Bawaal को लेकर मेरे मन में तो कोई चिंता नहीं थी। और Varun Dhawan की अगर मैं बात करूँ तो देखिए, मैंने इससे पहले भी कहा हुआ है कि बाकी जितने भी Bollywood की मेन लॉबी के जो स्टार किड्स हैं उनकी अपेक्षा Varun Dhawan मुझे ठीक लगते हैं, अच्छे लगते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा किसी से ऐसा कुछ अपने काम से काम रखते हैं। कुछ सोशल एक्टिविज्म ज़बरदस्ती का हम देखते हैं कि Bollywood के कई सारे एक्टर्स या स्टार किड्स जो ज़बरदस्ती का उपदेश देना, कुछ एक्टिविज्म वगैरह वो करते रहते हैं, उन सब से Varun Dhawan दूर रहते हैं। चाहे Varun Dhawan हो या सारा अली खान हो, वो मुझे बाकी सबकी अपेक्षा ये दोनों अच्छे लगते हैं। बाकी Janhvi Kapoor की बात करें तो भाई क्षमा चाहता हूँ, <laughs> मुझसे तो उनको एक सेकंड के लिए भी स्क्रीन पर नहीं देखा जाता, असहनीय होता है मेरे लिए तो कम से कम Janhvi Kapoor को देखना। पता नहीं कैसे, मतलब कैसे वो तो पता नहीं, कहने की आवश्यकता नहीं, गलती से मैंने कह दिया। फिल्में कैसे मिल रही है वो तो सबको पता ही है, पता नहीं कैसे कह सकते हैं हम, चलिए छोड़िए। तो आ, कहानी की अगर हम बात करें तो देखिए, अजय दीक्षित Varun Dhawan के पात्र का नाम है, एक आत्ममुग्ध ऐसा कैरेक्टर है, इंग्लिश में नार्सिसिस्ट वर्ड हम कह सकते हैं। तो बस अपनी प्रशंसा करवाना करना, भले ही उसके लिए कितना ही झूठ क्यों ना बोलना पड़े, अपनी इमेज की बहुत उसको चिंता है। तो ऐसे अजय किया का विवाह निशा से हो जाता है, Janhvi Kapoor का कैरेक्टर। विवाह से पहले ही निशा बता देती कि भाई मुझे मिर्गी के दौरे आते थे, पर पिछले दस वर्षों से नहीं आए हैं। तो अजय कहता है कि ठीक है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, दस वर्ष पहले आते थे ना तो बहुत पुरानी बात है। पर विवाह की पहली ही रात्रि को निशा को मिर्गी के दौरे आने लग जाते हैं और वो ये बताती कि विवाह के कुछ टेंशन के कारण मुझे ऐसा हुआ होगा दस वर्षों के बाद में। पर अजय इस बात को बहुत मन पर ले लेता है और बहुत नाराज़ हो जाता है। वो कहीं पर अपनी पत्नी को बाहर भी नहीं लेकर के जाता कि यार लोगों के सामने मेरी जो रेपुटेशन है, इमेज है, वो कहीं पर ख़राब ना हो जाए। अब इसी फ्रस्ट्रेशन में एक दिन वो अपने एक छात्र पर हाथ उठा देता है। वो छात्र निकलता है एक एमएलए का बेटा, और एमएलए फिर एक कमेटी का गठन करने के लिए कहते हैं कि भाई इसकी जांच करवाओ, इसको कहीं दूसरी जगह पर काम ना मिले वगैरह वगैरह। अब इन सारे प्रॉब्लम से बचने के लिए फिर अजय ये निर्णय लेता है कि भाई मैं चला जाऊंगा यूरोप, जर्मनी, जहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स वगैरह है, तो बच्चों को वर्ल्ड वॉर टू के बारे में वहाँ जाकर लाइव में सिखाऊंगा। हालांकि ये कुछ लॉजिक मुझको इतना बिलीव, विश्वास करने लायक नहीं लगती ये बात कि एक शिक्षक जिसने बच्चे पर हाथ उठाया है वो बच्चा एक एमएलए का बेटा है और उस पर जांच करने के लिए एमएलए ने कहा है, और इस बीच में इस प्रकार से स्कूल के द्वारा, स्कूल मैनेजमेंट के द्वारा उनको जाने दिया जाना इस प्रकार से, ये पता नहीं जो भी है, फिल्म है तो इग्नोर कर देते हैं इस बात को। फिर वो अपनी पत्नी निशा को लेकर के वो यूरोप, जर्मनी जाता है और वहाँ जाने के बाद में फिर उन्हें अपने रिलेशनशिप का महत्व पता चलता है। और उनके जो माता पिता हैं, चाहे वो निशा के हो या अजय के हो, जैसे कि एक आम परिवार जैसा होता है वैसे उनके पेरेंट्स को दिखाया है, जो कि अपने आप में एक बहुत ही आश्चर्य की बात है, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि Bollywood का ज़्यादातर जो कंटेंट होता है उनमें ऐसे आम परिवार, कुछ सेंसिबल पेरेंट्स, ये बातें देखने को मिली, ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ा आश्चर्य होता है, जो कि यहाँ पर हमें Bawaal में देखने को मिलते हैं। चाहे निशा के या अजय के, दोनों की जो माता पिता है वो सभी पात्र मुझे बहुत पसंद आए और एक परिवार जोड़ने का कुल मिलाकर ये फिल्म महत्व बताती है। अजय का कैरेक्टर भी मुझको पसंद आया, निशा का पात्र तो पसंद आया, पर Janhvi Kapoor की एक्टिंग बिल्कुल भी नहीं पसंद आई। हाँ, वो पात्र कैरेक्टर बढ़िया था। ओवरऑल एक अच्छी कहानी जो परिवार के साथ में बैठकर देखी जा सकती है, ऐसी फिल्म मैं इसे कहूँगा। एक बात बस मैं ऐड करना चाहूँगा कि इसी फिल्म को अब वर्ल्ड वॉर टू के बारे में प्रश्न पूछते हुए दिखाया है, उसकी जगह पर गोवा की हिस्ट्री के बारे में जैसे कोई लेसन चल रहा हो, अजय पढ़ा रहा हो और बच्चे उत्तर नहीं दे पाते या वो उत्तर नहीं दे पाता अजय स्वयं, और फिर वो अपनी पत्नी को लेकर के गोवा जाता है। अब गोवा की जैसी इमेज बनी हुई है कि भाई बीच, समुद्र किनारे पर बस मौज मस्ती करना, ड्रिंक करना वगैरह, तो ये सोचकर वो गोवा की हिस्ट्री को लेकर कुछ उत्तर नहीं दे पाता, फिर उससे बचने के लिए वो अपनी पत्नी को लेकर गोवा चला जाता है, लोगों को ये दिखाने, परिवार वालों को भी बताता है कि चलो मैं ले जा रहा हूँ पत्नी को। पर गोवा जाने के बाद में उसे वहाँ पर असली इतिहास गोवा का पता चलता कि किस प्रकार से वहाँ पर लाखों लाखों हिंदुओं का नरसंहार पोर्तुगीज़ों ने किया था। वहाँ पर ढाई सौ से अधिक वर्षों तक किस प्रकार से पोर्तुगीज़ों ने इंक्विजिशन लागू किया था गोवा और दक्षिण भारत के एक बहुत बड़े हिस्से पर, जिसके मतलब इंक्विजिशन का अर्थ होता है रोमन कैथोलिक चर्च के द्वारा बनाया गया एक ऐसा संगठन जो ऐसे लोगों को ढूंढता है जो चर्च की मान्यताओं में विश्वास नहीं करते, जो कन्वर्ट होने से मना करते हैं या कन्वर्ट होने के बाद भी जो अपने पुराने संस्कृति धर्म को ही फॉलो करते हैं, चर्च की मान्यताओं में विश्वास नहीं करते, ऐसे लोगों को ढूंढकर उन्हें दंडित करते हैं, जिंदा जलाते हैं। और गोवा में तो आज भी हाथ कतरो खाम है जहाँ पर लोगों को बांध कर उनके हाथ काट दिए जाते थे। इस कारण से उस खाम का, उस खंबे का भी नाम हाथ कतरो खाम है। और जालियनवाला बाग की तरह वहाँ पर एक जगह ऐसी भी है गोवा में, हाथ कतरो खाम के पास में ही, जहाँ पर इसी प्रकार से कई सारे हिंदुओं को इकट्ठा कर कर उनका एक साथ में उनकी हत्या की गई थी। और मंदिरों को तोड़ने का भी, गोवा में पुर्तगीज़ के द्वारा मंदिरों को तोड़ने का भी इतिहास है। मनोहर पर्रिकर जी के द्वारा ये एक डॉक्यूमेंट्री बनवाई गई थी, इसका मैंने Review किया हुआ है। ये वीडियो आप अवश्य देखना, ये पूरा इतिहास आपको पता चलेगा। तो फिल्मों के माध्यम से ये इतिहास हम सामने ला सकते हैं। देखिए, वर्ल्ड वॉर टू के बारे में, यहूदियों का नरसंहार, उसके बारे में यहूदियों ने पूरे विश्व को बताया है और कभी भी वे लोगों को भूलने नहीं देते इसके बारे में। पर यहूदियों से भी सैकड़ों गुना ज़्यादा नरसंहार हिंदुओं का हुआ है पिछले एक हज़ार वर्षों में। आठ से दस करोड़ हिंदुओं का नरसंहार पिछले एक हज़ार वर्षों में हुआ है। पर इसके बारे में कभी भी भारत में चर्चा नहीं होती और कोई चर्चा करता है, बात करता भी है तो उसको सांप्रदायिक होने का टैग लगा दिया जाता है। तो ये इतिहास कम से कम ऐसे फिल्म मेकर्स को, अब Bollywood से तो अपेक्षा नहीं कर सकते, पर फिर भी बताना तो बनता है। ये दिखाया जा सकता था कि अजय निशा को लेकर के गोवा में आया है और वहाँ पर अपने देश की संस्कृति की रक्षा के लिए किस प्रकार से अनगिनत हिंदुओं ने अपना बलिदान दिया, पर कन्वर्ट नहीं हुए। तो ये इतिहास इसके माध्यम से सामने लाया जा सकता था। चलिए, जो भी है, कुल मिलाकर फिल्म अच्छी थी, देख सकते हैं पूरे परिवार के साथ में। मैं Bawaal को दूंगा seven out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो देखिए, अमेजॉन प्राइम वीडियो पर इसे यू ए थर्टीन प्लस की रेटिंग के साथ में रिलीज़ किया गया है। बाकी मुझे देखकर दो दिन हो गए हैं, इस कारण से मुझे पक्का नहीं याद आ रहा कि lip to lip kissing scene था या नहीं, मैं क्षमा चाहता हूँ, पर थोड़ी बहुत स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज है और यू ए थर्टीन प्लस की रेटिंग है, इसका मतलब परिवार के साथ में देख सकते हैं। बाकी कोई डिटेल मुझसे अगर छूट रही हो, मतलब जैसे कोई गाली हो या लिप टू लिप किसिंग का सीन वगैरह हो, तो जिन मित्रों ने फिल्म देखी है तो प्लीज़ नीचे कमेंट में आप अवश्य बताना, ताकि जो अन्य दर्शक है उन्हें भी ये बात पता चले। बाकी दोस्तों, आपने अगर फिल्म देखी तो आपका अनुभव कैसा रहा, आपको फिल्म कैसी लगी, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।